बच्चों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में जिसमें डिस्कस करेंगे इंडियन coast guard दो 2024 भर्ती। भर्ती तो आ गई, लेकिन सिर्फ जीडी की भर्ती आई, DB/Yantrik की भर्ती क्यों नहीं आई अभी तक? क्या है पूरा मामला, क्या है पूरा माजरा, भर्ती आएगी या नहीं आएगी, ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस, इस वीडियो में मिलने वाला है। तो जिन भी बच्चों का डाउट था कि DB की भर्ती कब आएगी, Yantrik की भर्ती कब आएगी, क्योंकि जो DB वाले बच्चे हैं वो परेशान हैं कि सर DB की भर्ती कब आएगी, कब आएगी। रोज़ दिन भर में मतलब हंड्रेड, मतलब हंड्रेड प्लस मैसेज आ रहे हैं DB के लिए, Yantrik के लिए, बच्चे परेशान हैं। तो मैंने सोचा एक वीडियो के माध्यम से, क्योंकि मैं भी आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेशन नहीं देता हूँ जब तक कुछ इन्फॉर्मेशन मिलता नहीं है। तो मैंने बहुत पता करने की कोशिश की और अभी तक जो मुझे पता मिला है, जो जानकारी मिली है, उसके बिहाफ पे मैं आपको शेयर करने वाला हूँ उस जानकारी को। तो वीडियो पे अंत तक बने रहेगा, स्किप मत कीजिएगा, अदरवाइज़ आपका डाउट बना रहेगा। एंड हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया है, चैनल को लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए अगर अपना coast guard ही देख रखा है, मतलब डिफेंस में जाना है तो। एंड डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है टेलीग्राम का, वहाँ पे भी ऐड हो जाइए। जो भी अपडेट इन्फॉर्मेशन छोटा मोटा होता है वहाँ पे भी हम इन्फॉर्म आपको करते रहते हैं। दूसरी बात यह है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि औरों को भी पता चले, राइट। जो जेन्युइन इन्फॉर्मेशन होता है वही हम आपको प्रोवाइड कराते हैं, अदरवाइज़ प्रोवाइड नहीं कराते हैं। तो ये दो तीन दिन से मैंने ये वीडियो क्यों नहीं बनाया, क्योंकि मैं जानकारी इकट्ठा कर रहा था। मैंने बात किया coast guard में भी और कुछ लोग हैं मेरे जो जानकार हैं जिनसे इन्फॉर्मेशन वगैरह मिलते रहता है, तो वहाँ पे भी मैंने बात किया। तो DB/Yantrik की भर्ती क्यों नहीं आई है, उसका पूरा क्या मामला है, वो मैं इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फटाफट लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। तो चलिए जो इन्फॉर्मेशन मिला है वो आपके साथ शेयर कर दें। आपको मैं बता दूं कि आपकी जो, जो पोस्ट आया है 260 वैकेंसी आया है, ये सभी को पता है जीडी का, राइट। अब हम बात करने वाले हैं DB और Yantrik का। DB और Yantrik का जो चक्कर क्या है वो समझ लीजिए पूरा मामला। आपको पता है कुछ दिन पहले आपको इन्फॉर्मेशन, जो पिछला वैकेंसी था उसमें सिर्फ Yantrik का वैकेंसी, मतलब कि Yantrik आया था, मतलब तीनों वैकेंसी आया था। उसके पहले वाले जो बैच था उसमें Yantrik के वैकेंसी को गायब कर दिया गया था, राइट। क्या पिछले बैच में आया था, अभी जो आपका डन हुआ एग्जाम, उसके पहले वाले बैच में आपका Yantrik का वैकेंसी नहीं आया था, राइट। आप समझ रहे हैं ना मैं क्या बोल रहा हूँ। जो आपका एग्ज़ाम हुआ अभी जिसका मेरिट लगना है उसमें Yantrik का वैकेंसी आया था, और जो आपका इससे पहले मार्च वगैरह में जो कंडक्ट कराया गया था मार्च में एग्ज़ाम, तो मार्च वाले बैच में आपका Yantrik का वैकेंसी को नहीं लाया गया था, राइट। ये आप जानते हैं कि मार्च का जो वैकेंसी था उसमें Yantrik के पोस्ट नहीं थे, सिर्फ DB और जीडी के ही भर्ती थे। तो ये तो आप समझ लिए। अब उसी के बिहाफ पे और कुछ इन्फॉर्मेशन मिला है मुझे, तो वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, तो वीडियो पे बने रहिएगा। तो चलिए अब मैं बता दूं आपको जो भी इन्फॉर्मेशन मिला है मुझे अभी तक, क्योंकि अभी तक ऑफिशियली वेबसाइट ऐसा कुछ नहीं अपडेट आया ऑफिशियल कि मैं आपको कुछ बताया जाए, राइट। तो ऑफिशियल ऐसा कुछ नहीं आया है कि जिससे आपको जानकारी दिया जाए कि आपका क्या वैकेंसी, ये वैकेंसी जो आया है जीडी का, ये अभी वेबसाइट पे नहीं है, आप खुद जाके coast guard के वेबसाइट पे चेक कीजिएगा तो ऐसा कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं दिया गया है, ना ही अपडेट हुआ है। तो ये तो क्लियर होगा आपका तेरह फरवरी को ही कि ये नोटिफिकेशन कितना सच है। बाकी 90 परसेंट ये सच है, क्योंकि coast guard के जो होते हैं ना बंदे, क्या करते हैं, जो भी नोटिफिकेशन वगैरह का ये जो काम होता है विज्ञप्ति जारी करने का, नोटिफिकेशन जारी करने का, वो क्या करते हैं पैसे वगैरह लेके, जैसे सरकारी रिजल्ट पे सबसे पहले आया अपडेट, तो सरकारी रिजल्ट वालों ने क्या किया किया है कि कुछ पैसे वगैरह दे के वहाँ से विज्ञापन जारी करा लिया। विज्ञापन, अब बोलिएगा कि ये इसका क्या लॉजिक है भाई साहब, विज्ञापन जारी कराने का मतलब पहले ले लेने का, तो ये लॉजिक यही है भाई साहब कि जितना ज़्यादा वेबसाइट पे रीच होगा वेब उससे उतना ही ज़्यादा आपका जो है बच्चे वहाँ पे रीच करेंगे, उतना ज़्यादा उनको बेनिफिट होगा वेबसाइट वाले को। आपको पता है वेबसाइट से भी पैसा कमाया जाता है, नहीं पता ना, जिसको पता है वो समझ सकता है बात को। तो वही पैसा दे के coast guard वालों को इन्होंने नोटिफिकेशन पहले ले लिया और आएगा और वेबसाइट पे आपका तेरह फरवरी को अपडेट हो जाएगा। तो ये पूरा आपने समझ लिया। चलिए, तो ये चीज़ तो 90 परसेंट से ज़्यादा चांस है कि यही आपका नोटिफिकेशन आने वाला है, मतलब कि DB और Yantrik की वैकेंसी सीधा सीधा एक बात में कहें तो आपका हो सकता है वैकेंसी आपका नहीं आएगा। जी हाँ, यान DB और Yantrik की वैकेंसी नहीं आएगी। अब बहुत सारे बच्चे मुझे बोलेंगे कि ऐसा आप कैसे कह सकते हैं कि भर्ती नहीं आएगी, तो समझ लीजिए बात, भर्ती क्यों नहीं आएगी उसका बात समझ लीजिए कि भर्ती क्यों नहीं आएगी, राइट। तो इस तो मैं बता दूं आपको, अभी मैंने बताया ना Yantrik की वैकेंसी पिछले बैच में थी, उसके पहले वाले में, मतलब कि मार्च में जब आपका वैकेंसी आया था, राइट, मार्च में जो आपका मतलब कि जनवरी में जो 6 फरवरी से आपका फॉर्म फिलअप हुआ था पिछले साल, उसमें आपका Yantrik का वैकेंसी नहीं था, राइट, Yantrik का वैकेंसी नहीं था 6 फरवरी से जो फॉर्म फिलअप किया गया था। तो 6 फरवरी से जो फिलअप किया गया था फॉर्म, उसमें Yantrik का वैकेंसी नहीं था, ये आपको भी पता है और मेरे को भी पता है। आप जाकर चेकआउट कर लीजिएगा, जो बच्चे नए जुड़े होंगे, सिर्फ DB और जीडी की वैकेंसी आएगी थी। उसके बाद जो नवंबर में आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया, नवंबर में ही ना कराया गया, हाँ, तो उस टाइम पे क्या हुआ, आपका किस चीज़ का वैकेंसी था, मतलब कि आपका जो वैकेंसी इस टाइम पे अभी जो मेरिट लगने वाला है उसमें आपका तीनों वैकेंसी आया, राइट। जो मेरिट लगने वाला है, मेरिट आने वाला है मार्च में, इसमें तीनों वैकेंसी है, तीनों वैकेंसी है। और फिर से नया जो वैकेंसी आया उसमें दो पोस्ट को गायब कर दिया गया है, मतलब कि DB और Yantrik गायब कर दिया गया है। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, coast guard ना बहुत छोटा ब्रांच है, मतलब कि नेवी के मुकाबले, नेवी अगर कहूँ तो ये हंड्रेड परसेंट नेवी है, तो यहाँ पे इसके मुकाबले ये 25% मान लीजिए coast guard वाले हैं। 100 बच्चे अगर नेवी के हैं तो 25 लोग से coast guard के हैं, मतलब उससे भी कम ही समझ लीजिएगा, राइट। इसको बीसी काउंट करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, राइट। तो ये मुकाबला है। तो नेवी का भी, शिप का भी वही हाल है, नेवी के पास शिप भी ज़्यादा है और coast guard के पास कम है। मान लीजिए नेवी के पास 100 है तो coast guard के पास मात्र 20 है, ये एक एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ, ये नहीं बता रहा हूँ कि नेवी सौ है इसके पास बीस है, ये इस तरीके का परसेंटेज है। अगर सौ परसेंट इसके पास है तो बीस परसेंट इसके पास है coast guard का। Coast guard बहुत मिनिमम, मतलब कि छोटा एक, मतलब कि आप समझ लीजिए संस्था है नेवी के मुकाबले में, राइट। इसीलिए आपको पता है कि चिल्का में ही आपका ट्रेनिंग कराया जाता है, आपको ये भी पता है। नेवी के साथ ही इसका ट्रेनिंग इसलिए कराया जाता है क्योंकि नेवी का कोई, Coast Guard का कोई ट्रेनिंग सेंटर नहीं है Coast Guard का। और बहुत दिनों से हवा पानी भी लग रहा था कि यहाँ सेंटर बन रहा है, वहाँ सेंटर बन रहा है, मैंने भी आपको बताया। अभी तक ऐसा कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं आया कि Coast Guard का ट्रेनिंग सेंटर बन के तैयार हो गया, चाहे कुछ भी ऐसा। तो ट्रेनिंग सेंटर अभी नहीं बना है, ऐसा कुछ नहीं मिला है, ट्रेनिंग सेंटर नहीं है अभी बना, राइट। तो नहीं बना है तो Coast Guard वाले बच्चे को आपको पता है, और Coast Guard बहुत छोटा सा ब्रांच है, मतलब कि छोटा सा मिनिमम है, मतलब को नेवी के मुकाबले में। तो नेवी के मुकाबले में छोटा है तो इसके पास शिप भी बहुत कम है। Coast Guard के पास शिप्स जो है बहुत कम है, कितने? बहुत कम है। और बहुत कम है, जब शिप ही कम है तो Coast Guard वालों को लेके रखेंगे कहाँ? सबको बेस पे तो नहीं रखेंगे ना, अधिकतर तो काम शिप में ही है, राइट। आपको पता होगा जो भी आपके आसपास में Coast Guard में होंगे उनसे ये इन्फॉर्मेशन आपके मिल सकता है, या फिर जो भी अधिकारी वगैरह होंगे अगर कोई होगा तो आप लोग संपर्क कर सकते हैं, अदरवाइज़ मैंने तो कर लिया भाई साहब। तो बाकी ये शिप बहुत कम है, और बहुत कम है तो आदमी की ज़रूरत भी कम है, मतलब कि नौकरी निकालने की ज़रूरत ही नहीं है, शिप ही नहीं है तो क्या लेके हम रखेंगे क्या, और ज़्यादा लेके ट्रेनिंग कहाँ कराएंगे, राइट। तो इसीलिए आपको पता होना चाहिए कि Coast Guard में ज़्यादा वैकेंसी नहीं आती। Coast Guard में सीट बहुत खा-, मतलब ये, अ, हर साल जो दो सौ साठ, ढाई सौ, तीन सौ आते थे, ये आ, पाँच सौ, सात सौ भी आ सकते थे, बट ट्रेनिंग सेंटर नहीं है अपना, एक चीज़ ये। और दूसरा चीज़ कि इनके पास, अ, इतना छोटा संस्था है Coast Guard का कि मतलब जगह ही नहीं है कि रखेंगे कहाँ भाई साहब, क्या ज़रूरी है दो, अ, बहत्तर लोगों को रख लेने का। एक जब एक ही काम आदमी कर देगा तो ये दो लोगों को रखने की क्या ज़रूरत है, राइट। तो उन्होंने एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं, जो एक दो हज़ार चौबीस का भर्ती आपका आया था और ये दो दो हज़ार चौबीस का भर्ती आया, इसमें तीनों भर्ती थे, DB, GD और Yantrik, तीनों वैकेंसी थे, इसमें सिर्फ GD आया। अब फिर अब ऐसा ही रिक्रूटमेंट साइकिल चलने वाला है। जब भी एक दो हज़ार चौ-, एक दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार चौबीस, जब भी जीरो वन का भर्ती आएगा ना, मतलब जीरो एक दो हज़ार पच्चीस का जब भर्ती आएगा तो ये तीनों वैकेंसी आपको देखने को फिर से मिलेंगे। जीरो एक दो हज़ार पच्चीस, पच्चीस का जब वैकेंसी आएगा आपका तो ये तीनों वैकेंसी आपको उसमें देखने को मिलेंगे। और फिर से दो दो हज़ार पच्चीस का जो वैकेंसी आएगा उसमें फिर GD का वैकेंसी मिलेगा देखने को। क्यों? क्योंकि सीट कम है भाई साहब, और सीट कम है, आदमी की ज़रूरत कम है, शिफ्ट कम है। तो DB Yantrik की भर्ती अब जहां तक पता लगा है मुझे, जहां तक इन्फॉर्मेशन मिला है कि भर्ती इस बैच में नहीं आने वाली है, मतलब कि जीरो दो दो हज़ार चौबीस में भर्ती नहीं आएगी, राइट, नहीं आएगी।
ये आप लिख लीजिए। ये मैं आपको 99% श्योरिटी दे दूं इसका कि इस बैच में भर्ती नहीं आने वाली है। तो जो भी बच्चे इसी का स्पेशल तैयारी कर रहे थे वो थोड़ा सा दूसरे चीज़ पे ध्यान दे, राइट। क्योंकि अब जब भर्ती आएगी एक 2025, मतलब कि जो वैकेंसी आपका आएगा ना नवंबर में, मतलब कि हाँ सितंबर सितंबर अक्टूबर के पास जो आपका रिलीज़ होगा नोटिफिकेशन, मान लीजिए अक्टूबर में नोटिफिकेशन जो रिलीज़ होगा, अक्टूबर में, अक्टूबर नोटिफिकेशन जो आएगा, राइट, जो एक दो हज़ार पच्चीस का, एक दो हज़ार पच्चीस का, इस बैच में आपका DB का भी वैकेंसी रहेगा, जीडी का भी रहेगा और Yantrik का भी रहेगा। तो ये रिक्रूटमेंट साइकिल इसी तरीके से चलने वाला है। एक दो हज़ार जब भी जीरो वन का बैच आएगा, मतलब जीरो वन दो हज़ार पच्चीस, जीरो वन दो हज़ार चौबीस, जीरो वन दो हज़ार छब्बीस, जीरो वन दो हज़ार सत्ताईस, जीरो वन दो हज़ार अट्ठाईस, तो इस बैच में आपको DB GD Yantrik तीनों वैकेंसी मिलेंगी। और जब वैकेंसी आपका आएगा जीरो दो वाला, जीरो दो वाला वैकेंसी आएगा, मतलब कि जीरो दो दो हज़ार चौबीस अभी आया है, जीरो दो दो हज़ार पच्चीस फिर आएगा, मतलब बीच में जीरो एक आएगा एक वैकेंसी जिसमें तीनों रहेंगी। इसमें आपका वैकेंसी सिर्फ जीडी आया है। 2025 में जो जीरो दो बैच आएगा उसमें भी सिर्फ जीडी का वैकेंसी आएगा। फिर जीरो एक आएगा 2026 का, इसमें तीनों रहेगा, तीनों रहेगा। और फिर जीरो दो दो हज़ार छब्बीस आएगा तो इसमें आपका सिर्फ जीडी के वैकेंसी रहेगा। तो यही इन्फॉर्मेशन अभी तक मिला है। बाकी मैं बहुत जल्द इसको लेके 100% श्योरिटी आपको दे दूंगा। अभी मैं 99% श्योरिटी दे रहा हूं कि वैकेंसी आपकी नहीं आएगी, नहीं आएगी, राइट। DB और Yantrik की वैकेंसी नहीं आएगी। बाकी मैं शाम तक या फिर कल, कल आपको 100% या फिर शाम तक, शाम को 5 बजे लाइव आके, 5 बजे लाइव आके 100% श्योरिटी दे दूंगा कि वैकेंसी आएगी कि नहीं आएगी। बाकी अभी 99% श्योर रहिए कि वैकेंसी आपकी DB और Yantrik की नहीं आएगी। और यही चीज़ जो प्रोसेस रहने वाला है, जैसे जीरो एक दो हज़ार चौबीस में आपकी आई तीनों वैकेंसी, तीनों आया, जीरो दो दो हज़ार चौबीस सिर्फ जीडी, फिर जीरो एक दो हज़ार पच्चीस तीनों भर्ती आएगी और जीरो दो दो हज़ार पच्चीस सिर्फ जीडी। इस तरीके से वैकेंसी चलने वाला है। तो इस तरीके से आप स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। यही प्रोसीजर आपका चलने वाला है जहां तक मुझे इन्फॉर्मेशन मिला है। और ये इन्फॉर्मेशन आपको यूट्यूब पे कोई नहीं देने वाला है, इतना किसी को पता ही नहीं है भाई साहब, समझ रहे हैं ना, क्योंकि सभी लोग मेरे वीडियो का इंतज़ार कर रहे हैं। इस वीडियो बनाने के बाद बहुत लोग ये वीडियो बनाएंगे, तो उसको भी मैं आपको बता दूं, राइट। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, बस इन्फॉर्मेशन सही होना चाहिए, चाहे वो मेरा वीडियो देख के ही बनाया जाए, उससे मतलब नहीं है। हाँ, तो आप लोग समझ लीजिए, इससे आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि क्या चीज़ है भाई साहब, ये चीज़ coast guard का पता चल गया, राइट। बाकी आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और इस वैकेंसी के रिगार्डिंग कोई भी डाउट, कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दीजिएगा। एंड ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। चाहे वो DB/Yantrik वाले बच्चे परेशान जरूर होंगे, लेकिन कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा भाई साहब कि इन्फॉर्मेशन कैसा लगा। मतलब कि जो भी है जेन्युइन है, मैं अपने मन से नहीं बोल रहा हूँ, किसी को परेशान करने का कोई मुद्दा नहीं है हमारा। जो इन्फॉर्मेशन मिला है वही आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। बाकी शाम को शाम को और जो बच्चे सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और बाकी शाम को मैं आपको क्या करने वाला हूँ, लाइव आ जाऊँगा या फिर लाइव पाँच बजे, जितने बजे आप लोग कहिएगा कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि लाइव आके आप लोग क्लियर कर दीजिए डाउट। तो पाँच बजे लाइव या फिर कल आपको लाइव आके ही मैं आपको ये क्लियर करने वाला हूँ कि वैकेंसी हंड्रेड परसेंट आएगी या नहीं आएगी। जो लिख दूंगा वही होगा, ये मैं आपसे वादा करता हूँ। और जो अभी बताया है इतना आप श्योरिटी रहिएगा। बाकी मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक ले बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।